नमस्कार, DivyaYoga Ashram की तरफ से मुंबई के निकट पीताम्बरा देवी यानी माता बगलामुखी मंदिर का निर्माण होने जा रहा है। आपसे सहयोग की अपेक्षा रखते हैं। अगर आप सहयोग करना चाहते हैं तो आप बैंक ट्रांसफर, PAYTM या UPI के द्वारा दान कर सकते हैं और यह दान इनकम टैक्स की आयकर धारा 80G के अंतर्गत टैक्स में छूट का लाभ भी ले सकते हैं। इसके बारे में अधिक जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। इसके अलावा मुंबई के निकट vajreshwari में 2 दिन का Mahavidya Matangi sadhana shivir संपन्न होने जा रहा है। इसमें 1.25 लाख मंत्र से लेकर 5 लाख मंत्र तक का विशिष्ट अनुष्ठान होगा। इस साधना शिविर में भाग लेकर आप अपनी सभी प्रकार की मनोकामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं। फिर चाहे आप कला के क्षेत्र में हो, अभिनय, भाषण, वादन के क्षेत्र में हो, चाहे किसी भी तरह की मनोकामना हो, आप इस साधना के द्वारा सुख समृद्धि प्राप्त कर अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं। अगर आप इस साधना में प्रत्यक्ष आकर सीखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से इस साधना में भाग लेने के लिए फॉर्म भर सकते हैं। नमस्कार, DivyaYoga Ashram की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम 2020 के यानी अगले वर्ष के मेष राशि और आर्थिक समस्या इस विषय पर चर्चा करेंगे। यानी कि जो मेष राशि के स्त्री पुरुष हैं उनकी आर्थिक समस्या 2020 में कैसी होगी, इस बारे में चर्चा करेंगे। सामान्य तरीके से देखा जाए तो मेष राशि वालों का आर्थिक भविष्यफल है वो 2020 में सामान्यतः, सामान्यतः अच्छा ही रहेगा, लेकिन जो साल का बीच में जो अवस्था आती है यानी कि जून से लेकर जून, जुलाई, अगस्त, ये 2-3 महीने जो हैं इसमें आपको काफी कठिनाई का सामना करना पड़ेगा। फाइनेंस से रिलेटेड, आर्थिक समस्या से रिलेटेड समस्याएं आएंगी। यानी ऐसे खर्चे हो सकते हैं आपके सामने आ जाएं, ऐसी अवस्था आपके सामने आ सकती है जिसके बारे में आपने कभी सोचा नहीं होगा। लेकिन अगले साल की शुरुआत में, 2020 की शुरुआत में इनकम के अच्छे स्रोत मिलेंगे और आपकी जो इनकम है वो थोड़ी सी बढ़ेगी, आपको अच्छा भी लगेगा, आपका आर्थिक जीवन संतुष्ट रहेगा। लेकिन साल के बीच में थोड़ी सी समस्या आने की संभावना है और इसके बाद यानी ये अवस्था जो साल के बीच में है 2-3 महीना रहेगी और इसके बाद फिर से एक अच्छा समय आपका आना शुरू हो जाएगा। यानी देखा जाए तो उतार चढ़ाव के साथ 2020 का समय आपके लिए उपयुक्त तो रहेगा। ये मामले में मेष राशि वाले भाग्यशाली रहेंगे। मेष राशि वालों को कहा जाता है कि साल के मध्य में जमीन में और मेडिकल से संबंधित किसी भी क्षेत्र में कोई विशेष निर्णय लेने की कोशिश न करें, नहीं तो नुकसान होने की संभावना है। आप धार्मिक कार्यों में पैसे खर्च करेंगे, आप जो दान करेंगे ये आपको लाभ ही देगा। कोशिश जरूर करें कि जब साल के मध्य में आप आर्थिक समस्याओं से घिरे हों, ऐसे अवस्था में कुछ भी दान अवश्य करें। भले पैसे की समस्या हो, फिर भी ऐसे मुकाम आएंगे, ऐसी अवस्था आपके सामने पैदा हो जाएगी कि कुछ लोग आपसे दान मांगेंगे, तो याद रखें आप दान दें जरूर। कितना देते हैं ये आपके ऊपर है, लेकिन आप दान जरूर करें। इसी तरह जो मेष राशि की महिलाएं हैं वो भी साल के मध्य में उनका नौकरी से संबंधित जो उन्नति, पदोन्नति की चर्चा होगी वो रुक जाएगी। नौकरी से संबंधित जो पदोन्नति की चर्चा होगी उनकी वो रुक जाएगी। तो आपकी जो पदोन्नति होती है जो होगी वो दो तीन महीने के लिए रुक जाएगी, लेकिन साल के अंत में यानी नौकरी वालों की पदोन्नति होने की संभावना बढ़ जाती है। तो देखा जाए तो नौकरी वाले और व्यापार करने वाले साल के शुरुआत में और साल के अंत में बहुत ही सुखी रहेंगे। साल का जो मध्य भाग है, 2020 का मध्य भाग है, यही आपको समस्या पैदा करेगा, बाकी सब ठीक है। फिर भी जो लोग समस्या में आए, मेष राशि वाले अगर कोई किसी भी प्रकार की समस्या में आ रहे हैं तो उनको ये विशेष मंत्र का जाप करना चाहिए। वो जो मंत्र है, ओम ह्रीं भौम महालक्ष्मी नमः, ओम ह्रीं भौम महालक्ष्मी नमः। सिंपल मंत्र है, ओम ह्रीं भौम महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र को कम से कम 108 बार रोज जपें। अगर दो तीन माला जपें तो अच्छा ही है, लेकिन एक माला यानी 108 बार रोज जपें तो जो ऑब्स्टिकल आ रहे हैं, आर्थिक जो समस्याएं आएंगी, उनका सामना आप और अच्छी तरीके से कर पाएंगे और बहुत तेजी से आप ले, अपने जीवन को ऊंचाइयों पर ले जाना शुरू कर देंगे, क्योंकि आपके साथ आपका परिवार भी जुड़ा रहता है, तो एक पारिवारिक जीवन सुखमय बनना शुरू हो जाता है। तो इस मंत्र का जाप आप नियमित करें, मेष राशि वाले नियमित रूप से करें। धन्यवाद।